हेलो मेरे एग्जाम वॉरियर्स, मैं Deepa Verma Abhipsa Education For Excellence के इस ई लर्निंग क्लासेस में आप सभी का स्वागत करती हूँ। जैसे कि हम अपने एग्जाम सीरीज में हैं, मार्च मिशन की ओर निकल चुके हैं ना, और लगभग बहुत सारा चैप्टर हमने कर लिया, अपने राजा अध्याय, मंत्री अध्याय है ना, और क्या है हमारे सिपाही अध्याय, हम ये करते जा रहे हैं ना। तो आपको क्या है, जैसे मैंने आपको स्ट्रेटेजी बता दी थी कि भाई कैसे कैसे चलेंगे, है ना, हम इकाई वाइज चलते जाएंगे और क्या है चैप्टर्स को ऐसे खत्म करते जाएंगे, है ना, क्योंकि हमें अंकों का क्या है, हमें जो पूरी तैयारी क्या है हम अंकों के अकॉर्डिंग करेंगे, ठीक है। तो उसी के चक्कर में हम अपने नई इकाई पे आ गए हैं, ठीक है। तो हमारा जो आज का इकाई का चैप्टर होने वाला है वो कैसे बजट से संबंधित होने वाला है, मतलब आपके क्या अर्थव्यवस्था का ये तीसरा चैप्टर होगा, ठीक है। तो चलो पहले तो हम इकाई को देख लेते हैं कि इकाई कौन सी है भैया, हमारी इकाई कौन सी है, इकाई पाँच है, ठीक है, जिसमें आपको खनिज संसाधन और औद्योगिकरण पढ़ना है, दो विश्व युद्धों के बीच जर्मनी में नाजीवाद फांसीवाद, जो सरकारी बजट और कर निर्धारण, ठीक है। तो इसको आपको पढ़ना है, इस चैप्टर से एक, दो और चार मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। तो इसको क्या है, आपको एक मार्क्स के क्वेश्चन जो इस चैप्टर से पूरे होंगे वो मैं एक साथ कराऊंगी, ठीक है। आज जो मैं कराऊंगी आपको दो और चार मार्क्स के क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कराऊंगी, मतलब क्या है तीस से पचहत्तर अस्सी शब्दों में आपको इस आंसर को कैसे लिखना है मैं वो चीज़ें बताते चलूंगी, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगी और उसका एक रूपरेखा बताऊंगी कि आपको उस आंसर में क्या क्या चीज़ें लिखी जानी चाहिए, ठीक है। चलो अपने आता है हमारा चैप्टर क्या है, अध्याय उन्नीस, सरकारी बजट और कर निर्धारण, ठीक है। ये क्या है हमारा अध्याय उन्नीस, सरकारी बजट और कर निर्धारण, ठीक है। इसमें मतलब हमें क्या पढ़ना है इस चैप्टर में, बजट और क्या कौन कौन से टैक्सेस होते हैं, इसको आपको ब्रीफलिंग देते चलूंगी, ठीक है। चलो अगर देखा जाए सरकार की भूमिका, मतलब सार्वजनिक वितरण प्रणाली हो जाती है हमारा, ठीक है, उसमें सरकार क्या क्या गरीबों के लिए करती है, क्या क्या हमारी योजनाएं चलाती है, इसको आपको थोड़ा देखना होगा, ठीक है। सरकारी बजट आपको एक सौ बारह अनुच्छेद एक सौ बारह में दिया है। कर क्या होते हैं भाई, दो प्रकार के होते हैं, एक अप्रत्यक्ष कर होता है, एक क्या होता है हमारा प्रत्यक्ष कर, ठीक है। अप्रत्यक्ष कर में क्या आ जाता है, उत्पाद शुल्क, मूल्य वर्धित वैट आ जाता है, जीएसटी आ जाती है। प्रत्यक्ष कर में क्या है हमारे आयकर और क्या आते हैं हमारे निगम कर आते हैं, है ना। तो आपको क्या है इन सब चीजों को पढ़ना होगा, दो दो लाइन में पढ़ते जाओगे इसके बारे में तो आपको पूरा आंसर से तैयार हो जाएगा, ठीक है। तो आपको उतनी चीजें पढ़नी है जो एग्जाम में आनी है, पूरा बुक लेके नहीं पढ़ना है। बुक को क्या है एक बार पार्ट को रीड करना है, क्वेश्चन देखने और आंसर लिखना है। जितनी चीजें मैं बता रही हूँ उसको ध्यान से देखो मेरे बच्चों, आराम से तैयार हो जाएगी, ठीक है। चलो अपने चैप्टर पे आते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, सरकार के लिए बजट क्यों जरूरी है, बजट में करों की चर्चा क्यों की जाती है। दूसरा, बजट से आप क्या समझते हैं, बजट में किन किन बातों का ध्यान रखा जाता है, ठीक है। अगर इस प्रकार के प्रश्न आते हैं मतलब आपको किसके बारे में लिखना है, बजट के बारे में। और इस चैप्टर से आएगा तो बहुत ज्यादा चांस है कि चार मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे। दो मार्क्स से जो क्वेश्चन है वो आपका इतिहास के पार्ट से आ सकता है या भूगोल के। इस चैप्टर से जो चार मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे तो इस चैप्टर को पूरा आपको क्या चार मार्क्स के अकॉर्डिंग ही तैयार करना है, ठीक है। चलो इसका आंसर देखते हैं। पहला क्या है, वार्षिक वित्तीय विवरण। ये क्या होता है, हमारा बजट होता है। तो अगर हमें पहले आपको अच्छा आंसर लिखना है तो जरूरी नहीं कि रटा फिटा लिखो, चार मार्क्स ना बहुत अच्छे मार्क्स है, तो उसको कैसे लाओगे भाई, अच्छे आंसर। तो अच्छे आंसर में क्या आपको अपना इनपुट देना पड़ेगा। तो इनपुट क्या दोगे भाई, अनुच्छेद एक सौ बारह बारह कहता है राष्ट्रपति प्रत्येक वित्तीय वर्ष वर्ष संसद के दोनों सदनों के समक्ष सरकार के आय तथा व्यय का विवरण रखवाता है, जिसे वार्षिक वितरण वित्तीय विवरण कहते हैं। इसे ही केंद्र सरकार का बजट कहते हैं। तो भैया क्या रखवाता है वो आय और व्यय, कि भैया वो साल भर में हमारी कमाई कहाँ से होगी और इस कमाई का जरिया से हम कितने खर्च करेंगे। तो यही आय और व्यय का विवरण ही क्या कहलाता है, बजट। इसको कहाँ लिखा गया, अनुच्छेद 112 में, और इसे ही क्या कहते हैं हम, केंद्रीय बजट। राज्यों का भी अपना बजट होता है, लेकिन हम जो मेन क्या पढ़ते हैं, केंद्रीय बजट पढ़ते हैं, ठीक है। तो केंद्रीय बजट क्या है, सरकार के आय और व्यय का लेखा जोखा ही क्या कहलाता है, केंद्रीय बजट कहलाता है, ठीक है। कौन सा अनुच्छेद में दिया भाई, 112 अनुच्छेद में दिया है, ठीक। सरकारी बजट की बात की जाए तो सरकार को जो भी सार्वजनिक हित के कार्य करने होते हैं, जैसे सार्वजनिक वितरण प्रणाली हो गई, शिक्षा की व्यवस्था, स्वास्थ्य व्यवस्था, ये रोजगार देना, लोगों को पेंशन देना, तो ये सब कहाँ से आएंगे भाई? लोग, सरकार को कहीं से तो पैसे चाहिए कि सरकार बस नोट छाप के देते जाएगी, नहीं। इसे क्या अर्थव्यवस्था को संतुलन करने के लिए क्या है, सरकार को कहीं से पैसे लाने भी पड़ते हैं, पैसे खर्च भी करने पड़ते हैं। तो यही इन सार्वजनिक हितों को करने के लिए सरकार को पैसे एकत्र करना, फिर खर्च करने की जरूरत होती है। इन कार्यों को करने के लिए जितनी धनराशि की आवश्यकता होती है उसे लोगों के कर सरकार कर वसूलती है, उसे राजस्व कहते हैं, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है, सरकार कहाँ से लाएगी भाई, जो हमारे हम ही लोग हैं, है ना, उनसे कर वसूलेगी। तो जब ये कर वसूलेगी तभी तो सरकार का आय होगा, है ना, सरकार की आय होगी तभी वो लोगों के ऊपर खर्च कर पाएगी, ठीक है। तो सरकार को खर्च करने के लिए राजस्व की जरूरत होती है। राजस्व मतलब क्या है भाई, उसके आय का साधन ही क्या कहलाता है, राजस्व कहलाता है। सरकार के राजस्व और उसके खर्च का खर्च का लेखा जोखा ही क्या कहलाता है, बजट कहलाता है, ठीक है। तो सरकार की आय और व्यय का लेखा जोखा ही क्या कहलाता है, बजट कहलाता है, ठीक है। अगर आपको आंसर को लिखना है सबसे पहले क्या लिखेंगे, सरकार की आय व्यय का लेखा जोखा ही क्या कहलाता है, बजट कहलाता है। अनुच्छेद दो, एक सौ बारह के अनुसार राष्ट्रपति प्रत्येक वर्ष संसद में सरकार की आय और व्यय का लेखा जोखा प्रस्तुत करे करवाएगा, उसे ही क्या कहते हैं हम, वार्षिक वित्तीय विवरण। और वार्षिक वित्तीय विवरण को ही हम क्या कहते हैं, बजट। आपको ये आंसर लिखना होगा। उसके बाद क्या है, बजट की विशेषताओं पे आओगे, ठीक है। बजट की विशेषताओं को बोला जाए कि तो बजट में क्या चीजें लिखी जाती है भाई, क्या चीजें बताई जाती है, तो उसमें क्या बताई जाती है, सरकार कितना खर्चा पैसा खर्च, कितना पैसा खर्च करेगी, नीतियों में कहाँ लगाएगी, क्या नई चीजें रे, रेल लाइन बिछाएगी, नए रेल लाएगी, नई इंडस्ट्री लगाएगी, लोगों को नीतियों में कितना खर्च करेगी, प्रधानमंत्री जनधन योजना कितना लगाएगी, आवास योजना में कितना लगाएगी, ये सब क्या है, सरकार के खर्च है। तो इसको खर्च को क्या है, सरकार को बताना पड़ता है, ठीक है। अलग अलग विभागों को खर्च के लिए कितनी राशि दी जाएगी, इनका विवरण, अर्थात जैसे शिक्षा हो गया, खाद्य सुरक्षा, रक्षा आदि मदों के लिए खर्च कितना किया जाएगा, इसका विवरण दिया जाता है। कौन कौन से कर लगाए जाएंगे और इसके कुल कितना राजस्व संग्रहित होगा। भाई आखिर सरकार का, सरकार कहाँ से पैसे लाएगी, हमसे ही लेगी, इसलिए क्या करती है, अलग अलग टैक्स लेती है, उत्पाद शुल्क लेती है, आयात निर्यात कर लेती है, लोगों से आयकर लेती है। तो ये सब का डिफिनेशन बताया जाता है कि हमारे देश की जनसंख्या इतनी है, इतने लोग टैक्स पेयर हैं, इतने से इतना लिया जाएगा, सरकार की आय इतनी होगी, यहाँ पे इतना खर्चा होगा। ये सब चीजें कहाँ पे हमें बजट में बतानी पड़ती है, ठीक है।
साथ ही किन किन करों की दरों में परिवर्तन किया जाएगा, सरकार के खर्च अगर संग्रहित राजस्व से अधिक है तो किसी, कितनी राशि उधार लेनी पड़ेगी। सपोज अगर सरकार को पता चल रहा है कि पंद्रह हजार करोड़ का खर्च करना है लेकिन उसकी आय केवल हजार करोड़ है, तो पांच हजार करोड़ और चाहिए उसको, तो सरकार क्या करेगी, उसको उधार लेगी। तो ये उधार कहाँ से लेगी, किन तरीकों से लेगी, कितने ब्याज पर लेगी और उसको कितने वर्षों में चुकाएगी, ये सब कहाँ हमें बजट में बताना होता है, ठीक है। तो यही क्या होता है, बजट में इन बातों को सम्मिलित किया जाता है, ठीक है। अगर देखा जाए बजट के लिए तो दो होते हैं, एक आय, आय और व्यय का लेखा जोखा। तो आय में क्या आएगा भाई, राजस्व आय मतलब करों से हमें कैसे प्राप्त होगी, पूंजीगत आय मतलब सरकार की कोई पूंजी है, है ना, उसको बेचेगी या उसमें अपने सामान को बेचकर क्या, क्योंकि सरकार के भी कई उद्यम होते हैं, जैसे हमारे बिजली विभाग हो गए या कई आयरन स्पंज कंपनियां क्या होती है सरकार के अंतर्गत है, तो वहां से जो आय होगी वो क्या आएगी, पूंजीगत आय में होगी, ठीक है। व्यय, राजस्व व्यय मतलब सरकार योजनाओं में कितना खर्च करेगी, पूंजीगत व्यय मतलब क्या है, जैसे रेल लाइन बिछा रही है, कहीं पे कोई बिल्डिंग बना रही है, है ना, ये सब व्यय में कितना आएगा। तो यही सब क्या है, आय और व्यय का लेखा जोखा क्या कहलाता है, बजट कहलाता है, ठीक है। अगर आप देखा जाए तो रुपया आता कहाँ से, यहाँ पे क्या लिखा है, रुपया आता कहाँ से, रुपया आता मतलब सरकार का आय कहाँ से आता है। अगर आपको इसको समझना है तो चलो हम इसको देखते हैं, ठीक है। आयकर से मतलब लोगों जो आय हम कर देते हैं, जो इनकम टैक्स लगता है हमारे ऊपर, उससे कितना सत्तर प्रतिशत सरकार आय करती है। ऋण भिन्न पूंजी प्राप्तियां अलग अलग तरीकों से कैसे प्राप्त करती है, जैसे किसी को ऋण दी है तो उससे कैसे प्राप्त होगी। उधार और अन्य देता है, उधारी लेती है गवर्नमेंट तो, ठीक है। कर भिन्न राजस्व कर मतलब कर के अलावा और कहाँ कहाँ से सरकार की आय होगी। सीमा शुल्क, जैसे हमारे राज्य हमारे देश में कहीं से कोई बाहर के सामान सामान आ रही है तो उस पर क्या हम लेते हैं, सीमा शुल्क लेते हैं, ठीक है। माल और सेवा कर मतलब क्या है, ये हमारा जीएसटी समझ लीजिए, ठीक। निगम कर अलग अलग क्या है, हमारे फैक्ट्रियों पर निगम कर लगाया जाता है। केंद्रीय उत्पाद शुल्क, ये क्या है, हमारे जो उत्पाद होते हैं वस्तुएं उस पर कर लगाया जाएगा। तो ये सब क्या है, पूरा सरकार का आय का जरिया होता है, ठीक है। अब आय है तो खर्च भी होगा, तो खर्च कहाँ पे होता है भाई, सरकार पेंशन देती है लोगों को तो उसमें छह प्रतिशत। केंद्रीय प्रायोजित स्कीमें मतलब जैसे प्रधानमंत्री जनधन योजना हो गया, प्रधानमंत्री आवास योजना, जल योजना, ये सब में क्या पैसे खर्च करना पड़ेंगे तो उसमें कितना प्रतिशत खर्च करती है। सब्सिडियां होगी, जैसे हमें गैस में सब्सिडी भी मिलती है ना, तो जैसे रक्षा में कई बार हमें खर्च करने पड़ते हैं, तो ये सब, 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 सब उसमें सब्सिडियां आएंगी। रक्षा क्षेत्र में हम कितना करेंगे, ब्याज अगर हमने जैसे उधारी ली है अपने खर्चों के लिए तो हमें ब्याज भी चुकाना पड़ेगा, तो ब्याज चुकाना किसमें आएगा, व्यय में आएगा, ठीक है। करों और शुल्कों में राज्य का हिस्सा, जो सरकार को आय प्राप्त होती है उसमें राज्यों को भी उनको कुछ देना पड़ता है, तो राज्यों को कितना देगी, ठीक है। वित्त आयोग तथा अन्य अंतरण, वित्त आयोग की सिफारिश के अनुसार क्या होता है, हमें राज्यों को और कितना अनुदान देना पड़ता है। केंद्र क्षेत्रीय स्कीमें, तो ये सब क्या है, पूरे राज्य के क्या है, केंद्र के क्या है, खर्चे हैं। तो आय और व्यय आता है रुपया आय, जाता है रुपया व्यय, तो इन्हीं दोनों को क्या है सरकार पूरे अपने बजट में बताती है, ठीक है। तो यही क्या होता है, उनका बजट होता है, ठीक है। तो अब आते हैं हम आयकर पे। भैया सरकार ने क्या लिया, सरकार ने बजट निकाला तो उसमें क्या आय लेगी, कर लेगी, तभी तो उसके पास पैसा आएगा। तो ये कर कितने तरीके से होते हैं हमको अब वो पढ़ना, ठीक है। तो कर से संबंधित प्रश्नों को देखा जाए तो आयकर लेने का उचित विधि क्या है, भाई अगर आप इनकम टैक्स ले रहे हो तो उसकी क्या उचित विधियां होंगी, ठीक है। सरकार को किस प्रकार के करों से अधिक राजस्व की प्राप्ति होती है, तो ये किससे होती है भाई, अप्रत्यक्ष करों से होती है। मूल्य संवर्धन कर मतलब आपको वैट बताना है। हालांकि ये क्वेश्चन अब आने के चांसेस खत्म है, क्योंकि अब वैट खत्म हो गया, अब क्या लागू हो गया है, जीएसटी। तो आप अगर जीएसटी को अच्छे से तैयार कर लो चार मार्क्स में तो उसके क्वेश्चन ज्यादा आ सकते हैं। स्मार्ट तरीके से पढ़ोगे तो वैट को मत पढ़ना, क्या करना आप जीएसटी की तैयारी कर लेना, ठीक है। चलो अपने क्वेश्चन पे आते हैं। प-, आ, क्या है पहले कर, कर क्या है भाई, सरकार जो हमारा अलग अलग तरीकों से लोगों से क्या करती है, पैसे लेती है, उसी को क्या कहते हैं कर, सिंपल भाषा में, ठीक है। सरकार के राजस्व का सबसे बड़ा स्रोत क्या होता है, कर होता है। सरकार कई तरह के कर लगाती है। आपने जैसे कुछ कर कैसे वैट हो गया, सेवा कर, उत्पाद शुल्क, आयकर, ये सब के बारे में पढ़ा होगा, ठीक है। अगर मोटे तौर पर देखा जाए तो कितने भागों में, प्रत्यक्ष कर, अप्रत्यक्ष कर, ठीक है। प्रत्यक्ष, अप्रत्यक्ष। प्रत्यक्ष होता है जैसे हमारे इनकम पे डायरेक्ट हम देते हैं कि भाई मेरा इनकम अगर ढाई लाख है तो मैं नहीं दूंगी, लेकिन तीन लाख हो गया तो तीन लाख के ऊपर मैं दस परसेंट, मतलब मेरे को तीन हजार क्या पड़ेगा, गवर्नमेंट को क्या करना पड़ेगा, द-, तीस हजार क्या होगा, तीन लाख का दस परसेंट तीस हजार, तो मुझे तीस हजार किसको देना पड़ेगा, गवर्नमेंट को देना पड़ेगा। ये होता है प्रत्यक्ष कर। अप्रत्यक्ष कर हो गया कि आप डायरेक्ट गवर्नमेंट को नहीं दोगे, जैसे आपने कोई सामान खरीदी, कोई चिप्स का पैकेट खरीदा, कुछ भी कहीं सामान खरीदने गए, कपड़ा खरीदे, तो उसमें क्या होता है कुछ परसेंट हम जीएसटी देते हैं, है ना। पहले क्या था, अलग अलग टाइप के कर होते थे, वैट हो जाता था, सर्विस टैक्स होता था, अब सबको मिला के क्या कर दिया, GST, goods and service tax, तो सबको मिला के क्या कर दिया गया, एक कर निर्धारण कर दिया गया कि आप कोई भी सेवा लेते हो तो इस स्लैब के अंदर आता है तो आपको पांच प्रतिशत कर देना पड़ेगा, अट्ठारह प्रतिशत कर देना पड़ेगा। तो वही क्या होता है, वो अप्रत्यक्ष कर होती है। आप डायरेक्ट गवर्नमेंट को देते, आप क्या है जैसे दुकानदार से परचेस किया तो आपने दुकानदार को दिया, दुकानदार जिससे परचेस करेगा वो उसको देगा, तो ये क्या एक चैन होता है, तो ये क्या अप्रत्यक्ष कर होता है, डायरेक्टली हम गवर्नमेंट को पे नहीं करते, ये क्या है वो डिफरेंट चैन्स के थ्रू होते हुए क्या आता है गवर्नमेंट तक पहुंचता है, ठीक है। तो इसी कारण तरीके से क्या है जो सरकार को सबसे ज्यादा, अ, आय की प्राप्ति होती है वो क्या है, इन अप्रत्यक्ष करों से होती है, ठीक है। चलो अगर हम अप्रत्यक्ष करों पर देखा जाए तो क्या है, अप्रत्यक्ष कर वस्तुओं और सेवाओं पर लगाया जाता है। इसका अर्थ है कि कीमत में कर शामिल कर दी जाए। इस तरह कई प्रकार से सेवाएं और टेलीफोन या मोबाइल के बिलों में भी कर शामिल किया जाता है। जैसे अभी क्या है, जीएसटी लगाया जाता है, है ना, पांच परसेंट, दस परसेंट, बारह परसेंट, अट्ठारह परसेंट, है ना। तो क्या है, जैसे आपने क्या है दस रुपए की कोई चीज ली है तो वो आठ रुपए की होगी और दो रुपए उसमें क्या है, आपका कर होता है जीएसटी। तो यही क्या है, अप्रत्यक्ष कर है कि आप डायरेक्ट गवर्नमेंट को नहीं दे रहे हो, क्या कर रहे हो, आपने जो चीजें एमआरपी में शामिल है वो क्या है, कर के साथ जुड़ के आती है, है ना। तो क्या है, आप उसको पे करते हो। जैसे होटलों में खाना खाए जाते हैं ना, तो होटलों में आपका बिल बनेगा सौ रुपए, तो उसमें अट्ठारह परसेंट जीएसटी जुड़ जाएगा, तो क्या हुआ, अट्ठारह रुपए जुड़ेगा, तो आपका बिल कितना रुपए का हो जाता है, एक सौ अट्ठारह रुपए का, ठीक है। तो यही क्या है, अप्रत्यक्ष कर होते हैं, ठीक है। उत्पाद शुल्क, अप्रत्यक्ष शुल्क का सबसे बड़ा मद आता है उत्पाद शुल्क में। यह कारखानों में उत्पादित या निर्मित होने वाली वस्तुओं पर लगाया जाता है। निर्मित वस्तुओं के कारखाने के गेट से बाहर होने से पहले उस पर उत्पाद शुल्क लगाया जाता है। कारखानों के मालिक का प्रबंधक उत्पाद की मात्रा अनुसार सरकार को यह शुल्क देती है। वस्तुओं पर करारोपण करने की उनकी कीमतें तो बढ़ती हैं, लेकिन कुछ कच्चे मालों पर भी लगने से उनके दाम बढ़ जाते हैं, ठीक है। जैसे आपको क्या है, आपने एक पुस्तक खरीदा है ना, तो पुस्तक क्या है, पहले पेज बनेगा तो पेज के बंडल आएँगे, है ना। पेज के बंडल समझ लीजिए सौ रुपए क्या है, उस पर हमने क्या लगाया, उत्पाद कर लगा दिया पाँच परसेंट, ठीक है। उसके बाद क्या है, पेजेस के क्या छोटे छोटे पन्ने बने, ठीक है। उसके बाद वो प्रिंटिंग के लिए गया, प्रिंटिंग से फिर क्या बना, बुक बना। तो यह हर क्षेत्र पे क्या है, पाँच परसेंट, पाँच परसेंट, पाँच परसेंट। तो हमने क्या किया, वो सौ रुपए की थी, वो बढ़ते बढ़ते क्या हो जाएगी, यहाँ पे आते क्या हो गया, एक सौ पचास रुपए। अब दुकानदार के पास जाएगा, दुकानदार उसमें कमाई का आएगा तो दो सौ रुपए। तो इस तरीके से क्या होता है, हर एक क्षेत्र में क्या है, हम पैसे जोड़ते जाते जोड़ते जाते जोड़ते जाते, यही क्या होती है, किसी तरह से क्या है, वस्तुओं की कीमतों में वृद्धि होती है, है ना। तो ये क्या है, जो जो भी मालिक होता है उस उद्योग का, उसको क्या है, हर पर जैसे कोई वो निर्माता कर रहा है तो उसको क्या है, सरकार को उसका कर देना होता है, ठीक है। और जैसे इसमें वैल्यू एडेड होती जाती है, है ना, उसी को क्या कहते हैं, वैट कहते हैं, ठीक है। <coughs> वैट क्या है, मूल्य संवर्धित कर, वैल्यू एडेड टैक्स। मतलब क्या है, आपने जैसे पेपर से पहले क्या है, गत्ता लाया है ना, गत्ते से क्या क्या पेपर बनाया, पेपर से क्या बनाया आपने पेज बन, छोटे छोटे पेज बनाए, उस पर प्रिंटिंग किया, तो हर स्टेज में क्या है, वो चीजें बढ़ती जा रही है। मतलब पहले एक सिंपल सा वो था, आया था लकड़ी, उससे क्या हमने पेपर बनाया तो एक स्टेज हो गया, उस पेपर से फिर हमने प्रिंटिंग के लिए भेजा, वहां पे प्रिंट हुआ तो वो एक स्टेज हो गया। तो हर जगह पे क्या उसकी वैल्यू बढ़ते जा रही है, तो उसी को क्या कहते हैं, वैल्यू एडेड टैक्स, ठीक है। मूल्यवर्धित कर एक प्रकार का अप्रत्यक्ष कर है। यह माल के पर की बिक्री पर विक्रेता द्वारा वसूला जाता है एवं शासन को जमा किया जाता है। इसका भुगतान विक्रेता व्यापारी द्वारा किया जाता है और मूल्य में इसे जोड़कर उपभोक्ता से वसूला जाता है। इस प्रकार अंतिम भार इसके उपभोक्ता पर पड़ता है, ठीक है। लेकिन इसकी जो बार बार वो चीजें होती थी कि हम हर स्टेज में पैसे बढ़ा रहे हैं, हर जगह क्या है, और अंतिम रूप से किसमें बढ़ रहा है, किसमें पड़ रहा है भाई, आपने जो बुक सौ रुपए से तैयार हो सकती थी, हर जगह पे स्टेज पे आपने बढ़ाया, तो इसका क्या है, हम पे पड़ा, क्योंकि हम एंड है, हम उपभोक्ता है, तो इसका जो भार होता है वो उपभोक्ता पर पड़ता है। इसलिए सरकार ने क्या किया, इसको पूरा से हटा दिया है, ठीक है। इसकी जगह पे क्या आया है भाई, जीएसटी, ठीक है।
वस्तु एवं सेवा कर, ये क्या है? अप्रत्यक्ष कर है, जिसे उत्पाद शुल्क, बिक्री कर, सेवा कर पर लगाया जाता है, ठीक है। इस पर आमतौर पर क्या माना जाता है कि आपने कोई भी कोई किसी सर्विस ली है या कोई सामान लिया है तो उस पर क्या है, आपको कोई ना कोई कर देना होगा, ठीक है। तो इसको जो जीएसटी है उसको आप नए तरीके से तैयार करेंगे। आपकी बुक में क्या है, पुराने तरीके दिए कि जब लागू नहीं हुआ था तब की बातें दी गई हैं, लेकिन लागू हो गया है तो इसको आपको क्या है उस तरीके से इसके आंसर्स को लिखने होंगे, ठीक है बच्चों। तो आपने चार मार्क्स के क्वेश्चन में जीएसटी को अच्छे से तैयार करके रखोगे और मुझे कमेंट में जीएसटी के बारे में दो लाइनों में लिख के बताओगे कि जीएसटी कर कब लागू हुआ था और इसके लागू होने से क्या क्या प्रभाव हमारे भारत में हुए, ठीक है। ठीक है, चलो आगे चलते हैं। प्रत्यक्ष कर, प्रत्यक्ष कर ऐसा होता है जो हम डायरेक्ट गवर्नमेंट को देते हैं, ठीक है, व्यक्तिगत रूप से सीधे सरकार को देने देते हैं। ये एक व्यक्ति की आय और कंपनियों अथवा व्यापार से होने वाले आय पर लगता है। इन करों को प्रत्यक्ष कर कहते हैं। इसमें दो प्रकार के होते हैं, आयकर और निगम कर। आयकर क्या होता है जो हम प्रति को अपने इनकम से देते हैं, और निगम क्या होती है जो कंपनी अपने जितना उसने प्रोडक्शन किया है उस पर देती है, ठीक है। तो चलो देख लेते हैं। कारखाने या व्यापार करने वाली कंपनियों को निगम कर चुकाना होता है। यह इन कंपनियों को अपने सभी खर्चों, कच्चा माल के कर्मचारियों के वेतन को काटने के बाद अर्जित आय पर देना पड़ता है, ठीक है। जैसे एक कंपनी में दस लोग काम कर रहे हैं, उसको एक महीने में कितनी आय हुई, पूरे साल भर में एक लाख की आय हुई, तो उसने सबका वेतन वगैरह कर दिया, तो उसकी लाभ, जैसे एक कंपनी में दस लोग हैं, ठीक है, उसकी आय कितनी हुई, एक लाख हुई, ठीक है, उसने साल भर में सबको वेतन दिया, जो भी चीजें दी, अस्सी हजार उसको चला गया, है ना, तो उसका लाभ कितना हुआ भाई, बीस लाख की उसकी आय हुई। तो इस पे क्या करेगी कंपनी, क्या करेगी, कुछ परसेंटेज गवर्नमेंट को देगी, तो यही क्या होती है, निगम कर, ठीक है। अब आयकर, आयकर व्यक्ति की निजी आय पर लगाया जाता है। आय के कई स्रोत हो सकते हैं, जैसे वेतन, भत्ते और पेंशन। इसके अलावा कोई व्यक्ति बैंक में रखी जमा राशि पर भी ब्याज अर्जित करता है, अपनी किसी किसी संपत्ति के किराए पर देने पर भी वो आय प्राप्त कर सकता है। इसी सभी को क्या है, आयकर कहते हैं। जैसे हम क्या है, अपने घरों को रेंट पे देते हैं, है ना, हमने बैंक में एफडी रखे हैं तो उसमें भी क्या हमको आय हो रही है ना, फिक्स डिपॉजिट कर दिए तो छह परसेंट का है, तो आपको क्या एक, एक लाख रुपए रखा, उसमें छह परसेंट मतलब क्या छह हजार की आपको आय हुई, है ना। जैसे आपने किसी को किराया दिया है तो उससे दो ढाई लाख रुपए आप कमा रहे हो, तो ये सब क्या है आपके आय का जरिया है। तो गवर्नमेंट क्या करती है, इन सभी आय पे क्या करती है, वो आपसे क्या है कुछ कर वसूल करती है। इसी को हम क्या कहते हैं, आपकी आय पर कर, आय कर, ठीक है। आयकर एक निश्चित आय से अधिक आय की राशि पर देना होता है। आयकर कर, कुल आय का एक निश्चित प्रतिशत होता है, जिनकी आय जितनी अधिक होती है उन्हें उतना ही आयकर देना पड़ता है, ठीक है। अब ऐसा नहीं कि पूरे देश के लोग आयकर करते हैं, ठीक है। अगर कोई व्यक्ति केवल हजार रुपए कमा रहा है तो वो क्या आय देगा, उसको तो अपने घर के खर्च चलाने हैं। तो आय क्या है, एक निश्चित राशि के बाद जो ऊपर कमाई होती है, ठीक है, जैसे कोई ढाई लाख से तीन लाख कमा रहा है तो उससे आय नहीं लेंगे, लेकिन कोई अगर चार लाख पांच लाख कमा रहा है तो हम उनसे आय लेते हैं, ठीक है। तो क्या है, आय के लिए भी अलग अलग स्लैब बने होते हैं कि किन कौन सी आय वालों को हम कितना प्रतिशत लेंगे, ठीक है। अगर आप अभी नहीं आ, जो आ, हमारे बजट लग, आया हुआ है अभी एक फरवरी को, उसके अनुसार देखोगे कि आय किनके ऊपर ज्यादा लग रहा है, तो ठीक है।
तो तीन लाख पर आ, किसी कोई तीन लाख की तक कोई किसी कमाई है तो उसे कोई आय नहीं देना, ठीक है। तीन लाख से छह छह लाख है तो पाँच परसेंट उसके इनकम का जो तीन लाख से ऊपर के आय पर मिलेगा, ठीक है। छह लाख से अगर ऊपर की आय हो जाती है तो पंद्रह हजार और दस परसेंट क्या है इनकम टैक्स तीन उसकी जो बनेगा। नौ लाख से बारह वालों को पंद्रह परसेंट, बारह से पंद्रह लाख वालों को बीस परसेंट और पंद्रह लाख से जिनको है उसको तीस परसेंट। तो ये क्या होती है, एक प्रतिशत बांध दिया जाता है कि अगर आपकी आय तीन लाख से ऊपर है तो आपको दस प्रतिशत मतलब तीस हजार किसको गवर्नमेंट को आपको साल भर में देने होंगे। तो यही क्या होती है आय, कि आपके आय पर गवर्नमेंट क्या है कुछ पैसा आपसे लेती है, ठीक है। उसी के अनुसार क्या होगा भाई, रोड बनाएगी, ट्रांसपोर्टेशन की व्यवस्था करेगी, शिक्षा स्वास्थ्य चाहिए ना, तो गवर्नमेंट कहाँ से पैसा लाएगी। तो क्या करती है, जो संपन्न लोग हैं जिनकी आय अच्छी है तो उनसे लेकर क्या करती है, जो गरीब तबके होती है उनके सार्वजनिक सुविधाओं की क्या करती है सरकार व्यवस्था करती है, ठीक है। चलो आगे देखते हैं, आयकर और निर्यात कर में अंतर बताइए। आय, आय सॉरी आयात कर और निर्यात कर, ठीक है। जैसे हमारे यहाँ चीजें बनती है तो वो क्या है बाहर भी जाएंगे, दूसरे देशों में जाएंगी, और कोई दूसरे देशों के क्या है हम चीजें मंगाते भी हैं, है ना। तो जो चीजें हो बाहर दूसरे देशों से हमारे देशों में मंगाई जाती है उसे क्या कहते हैं हम आयात कर। वहीं जो चीजें हमारे देशों से बनकर दूसरे देशों में भेजी जाती है वो क्या होती है, निर्यात कर होती है, ठीक है। अब आयात कर लगाने का मेन रीजन क्या होता है कि भाई जो चीजें हमारे यहाँ बनी हुई है और दूसरे जगह के देशों की आई है, सेम चीजें, जैसे आपके पास कपड़ा है, है ना, ये एक कपड़ा है ए जो इंडिया में बना है, ये कपड़ा बी है, तो इसको अगर हमें इसको प्रमोट करना है कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा इसको खरीदें तो क्या करेंगे हम इस पे दस परसेंट टैक्स लगा देंगे। दस परसेंट मतलब ये सौ रुपए की है तो ये क्या हो गया एक सौ दस रुपए की, तो लोग क्या है सौ रुपए वाला खरीदेंगे। तो देशी वस्तुओं को बढ़ावा देने के लिए क्या करती है सरकार, बाहर की चीज़ों पे आयात कर लगाती है। लेकिन निर्यात कर क्यों भाई, निर्यात कर इसलिए है ताकि जो देश की चीज़ें बन रही है जो बाहर जा रही है तो हमें क्या देश से कमाई, दूसरे देशों से कमाई भी तो होगा, तो उस कमाई का कुछ पोर्शन क्या है हम अपने देश के कार्यों पर लेते हैं, इसलिए क्या है हमें निर्यात कर लिया जाता है, ठीक है। तो आयात कर क्या हुआ भाई, अपने देश से जो दूसरे देशों से वस्तुएं आ रही है उस पर जो कर लगाती है वो आयात कर होती है, और निर्यात कर होती है जब हमारे देश से कोई बनी हुई चीजें दूसरे देश जा रही है तो उस पर लगाया हुआ कर क्या होती है, निर्यात कर, ठीक है। तो आपको इसके दो से तीन लाइनों में लिखना है, ठीक। चलो आगे चलते हैं। सरकार ऐसे कौन कौन से कार्य हैं जो गरीबी को कम करने के लिए करने से सीधे जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो सरकार क्या क्या करती है भाई, सबसे पहले तो क्या है सार्वजनिक वितरण प्रणाली, पीडीएस, वो क्या करती है, खाना देती है, अनाज की व्यवस्था करती है, ठीक है। रोजगार गारंटी जैसे मनरेगा हो गया या अन्य कई कई प्रकार के कार्यक्रम चलाती है। करों में कमी करती है भाई कि एक स्लैब के बाद क्या है इतने लोगों को, इतने लोगों को ही है जिनकी आय कम है, जो दिन में ही पाँच हज़ार कमा, साल महीने में पाँच हज़ार कमा रहा है, है ना, तो उसको बारह महीने में अगर वो सा, साल भर में सिर्फ साठ हज़ार कमा रहा है तो कितना पैसा देगा। इसलिए क्या है करों में एक निश्चित दर निर्धारित करती है। शिक्षा स्वास्थ्य में व्यवस्था करती है कि हर कोई अगर प्राइवेट स्कूल में नहीं जा सकता है तो सरकारी स्कूलों की व्यवस्था करती है। स्वास्थ्य सेवाएं जैसे अलग अलग टाइप के क्या है स्लम योजना चलाती है, स्वास्थ्य केंद्रों की व्यवस्था करती है। तो ये सब सरकार क्या करती है, अपने सर, कार्य करती है जिससे गरीबी को कम किया जा सकते हैं। लोग स्वस्थ होंगे तब अच्छे काम करेंगे, शिक्षा मिलेगी तो काम काम अच्छे जगह पे जा पाएंगे, रोजगार मिलेगा तो काम करेंगे। तो ये सब क्या है सरकार व्यवस्थाएं करती है जिससे क्या है जो गरीबी है वो दूर किया जा सके, ठीक है। तो आपको इस तरीके से आंसर लिखने होंगे, ठीक। आगे आते हैं, बजट पारित करने के लिए विधानमंडलों की मंजूरी की आवश्यकता होती है, ठीक है। बजट कहाँ पारित होता है भाई? हमारे संसद में या हमारे राज्य विधायिका में। और इसको क्या कहेगा 112 में कि राष्ट्रपति उसको रखवाएगा, किसके द्वारा रखवाएगा? वित्त मंत्री के द्वारा। तो वित्त मंत्री किसके अकेले के बनाता है कि नहीं, वो जो केंद्रीय मंत्रिमंडल है उनके द्वारा बनती है। तो इसको संसद में क्यों पारित करना, मतलब अगर दस पंद्रह लोग मिलकर बना रहे हैं तो इसको पाँच सौ बावन लोगों को क्यों दिखाना, या हमारे यहाँ नब्बे विधायक हैं छत्तीसगढ़ में, तो ये नब्बे लोगों को क्यों बताना भाई, इन नब्बे लोगों से मंजूरी क्यों चाहिए? तो इन नब्बे लोगों से मंजूरी क्यों चाहिए? देखो हम कर दे रहे हैं, मतलब हमारा पैसा जा रहा है, तो उसको खर्च करने के लिए किसकी हमारी मंजूरी जरूरत है, तो पूरे देश के लोगों से मंजूरी ली जा सकती है क्या? नहीं। तो क्या है, इसी के लिए हम क्या करते हैं, अपने प्रतिनिधि क्या करते हैं, विधानमंडल संसद में बैठाते हैं, ठीक है। तो ये विधानमंडल और संसद में लोग जो हमारे बैठे हुए हैं प्रतिनिधि, वो क्या करते हैं, हमारी रजामंदी देते हैं। तो इसलिए क्या है, जो संसद जो सरकार खर्च करती है, है ना, तो क्या है उसकी हमारी रजामंदी लेनी होती है। तो इन रजामंदी क्या है, हम अप्रत्यक्ष रूप से अपने प्रतिनिधि के द्वारा दिलाते हैं। इसलिए क्या है, जो सरकार बजट है उसको विधानमंडल में या संसदों में पारित करवाने की आवश्यकता होती है, ठीक है। बजट सरकार द्वारा तैयार किया और प्रस्तुत किया जाता है, लेकिन इसे पारित करने में विधानमंडल की अहम भूमिका होती है। भारत के संविधान में व्यवस्था दी गई है कि केंद्रीय बजट संसद में प्रस्तुत कर पारित किया जाएगा, वहीं राज्यों का बजट संबंधित राज्य के विधानसभाओं में प्रस्तुत किया जाएगा, ठीक है। यह व्यवस्था क्यों की गई है भाई? विधानमंडलों में जनता के द्वारा चुने हुए प्रतिनिधित्व होते हैं और बजट जनता द्वारा प्राप्त करों से ही बनता है, क्योंकि हम ही कर दे रहे हैं, इसलिए जनता के पैसे को उनके प्रतिनिधित्व प्रतिनिधि की सहमति से ही खर्च किया जा सकता है। साथ ही सभी करों और व्यय की जाने वाली राशि के लिए सरकार को संसद और विधानसभा की स्वीकृति लेनी होती है, ठीक है। क्योंकि जब हमारे संसद में प्रतिनिधित्व है वो हमारे द्वारा चुने गए हैं, तो हमें हमारी सहमति कौन देता है? हमारे प्रतिनिधि। इसलिए क्या है, जो भी बजट बन रहा है उसको कहाँ से, संसद से पारित करना या विधानमंडल से पारित करना वाला जरूरी होता है, ठीक है। बजट पर संसदीय नियंत्रण के पीछे धारणा यह है कि हमारा देश एक प्रजातांत्रिक देश है जिसे चुने हुए प्रतिनिधित्व पर बजट के नियंत्रण अधिकार दिए गए हैं, ठीक है। मतलब सरकार कोई भी जो चीजें हैं वो अपने मनमानी से नहीं करती, उसके लिए नियंत्रण के लिए क्या है, संसदीय प्रणाली। संसदीय प्रणाली मतलब क्या है, लोगों के द्वारा चुनी हुई सरकार है वो इस पर नियंत्रण रखेगी, ठीक है। वे चाहते हैं कि सरकारी राजस्व का सही उपयोग हो तथा कर संग्रहण करने की प्रणाली उचित हो, ठीक है। सरकार द्वारा बजट प्रस्तुत आम लोगों की प्रति जवाबदेही होनी चाहिए। इसके साथ ही लोक कल्याणकारी तथा देश की जनता का अपेक्षाओं के अनुरूप हो। चूंकि बजट सरकार की योजनाओं और विचारों का दर्पण होता है, इसलिए जनप्रतिनिधित्वों को यह सुनिश्चित करना हो चाहिए कि सरकार विकास में चलती रहे और इस दिशा में भटके नहीं। मतलब क्या है, जनप्रतिनिधियों को दिलाना मतलब संसद और विधानमंडल में लाना का जरूरी क्यों होता है, ताकि जनप्रतिनिधि ये सुनिश्चित कर सके कि जो भी बजट तैयार किया गया है वो कल्याणकारी हो, लोगों के हित के लिए हो, कर उतना ही ले जाए जितना लोग दे सकते हो, हर पर कर ना लगाया जाए, तो कर की व्यवस्था सही से की जाए। इसलिए क्या है, जो हमारा बजट है वो क्या है, जनप्रतिनिधित्व के द्वारा प्रस्तुत, मतलब क्या है, उनकी सहमति ली जाती है, ठीक है। तो आपको इस तरीके से ये चार मार्क्स के क्वेश्चन में आ सकता है बच्चों, है ना, ये चार मार्क्स के क्वेश्चन आ सकता है, तो आपको क्या है, इसको एटलीस्ट सौ शब्दों के लिए तैयार करके रखना होगा, ठीक है। तो इसके लिए आप क्या है, आप इतना पूरा चीजें लिख के रख लो और क्या है एक दो बार पढ़ लो, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अब कर आरोपण में न्याय संगत मतलब अगर क्वेश्चन नहीं है, आप एक टॉपिक को समझ लीजिए कि अगर इससे क्वेश्चन आता है तो क्या बताना है, ठीक है। जैसे कृषि से रोजगार होती है, ठीक है, लेकिन क्या उनकी रोजगार इतनी होती है कि वो कर दे पाए? या एक जो महीने में पांच हजार कमा रहा है, है ना, वो साल भर में कितना कमाया, साठ हजार, तो ये साठ हजार कमाया जिसमें इसके तीन चार लोगों के रोजी रोटी चलनी है, तो ये क्या कर दे पाएगा? नहीं। इसलिए न्याय संगत बनाने का मतलब है क्या, कर केवल उन्हीं लोगों से दिया लिया जाए जो कर देने के स्थिति में हो, है ना। अगर कोई व्यक्ति पांच लाख कमा रहा है, है ना, तो दस प्रतिशत क्या है, एटलीस्ट वो पचास हजार सरकार को दे, है ना। तो यही क्या होती है कर की न्याय संगतता, कि आप कर हम उन्हीं से ले जो इस कर को दे सके, है ना। और बड़े लोगों से भी इतना भी कर ना दिया जाए तो क्या है, वो चीजों को छुपाने लगे। समझ लो अगर ये पांच हजार इसके पास है तो अगर पता चल रहा है कि इसको पचास हजार देना होगा तो ये अपना कितना आय दिखाएगा, तीन लाख बस दिखाएगा भाई, तो इसका दस परसेंट केवल तीस हजार, है ना। तो ये क्या किया, अपना बीस हजार बचा लिया, है ना। आपने इसको अगर ये पांच हजार, पांच लाख अपना दिखाएगा अब मेरी आय है, तो इसको पचास हजार देना पड़ेगा। तो भाई ये बोलेगा मैं क्यों सरकार को इतना दूं, इसलिए क्या बताएगा मेरी आय केवल तीन लाख है, तो इसका दस परसेंट कितना है, इसको तीस हजार, तो अपने बीस हजार बचा लिया। इसलिए क्या है कि कर का दर जो है इत-, इतना निर्धारण करना पड़ेगा कि, कि हर किसी को दि-, दिक्कत ना हो। अगर, अगर हर किसी के ऊपर हम बड़े-बड़े कर लगाएंगे तो क्या होगा, हर कोई अपनी आय कम बताएगा, आय कम बताएगा तो क्या होगा, उसको कम आय दे, कर देनी पड़ेगी। तो जिससे क्या होगा, एट लास्ट किसके ऊपर इफेक्ट पड़ेगा, गवर्नमेंट पे, क्योंकि गवर्नमेंट को पैसे क्यों चाहिए भाई, जो आम तबका है उसके लिए कुछ करना पड़ता है, सार्वजनिक वितरण प्रणाली हो गई, कोई योजनाएं चलानी है, सरकार को नई इंडस्ट्री लगाने, इस सबके लिए पैसा चाहिए, तो सरकार पैसा कहाँ से लाएगी, हमसे लेगी ना। इसलिए क्या कर का क्या है, न्याय संगत होना बहुत जरूरी होता है, ठीक है। चलो आगे देखते हैं, कर अपवंचन या कर चोरी। ये क्या होता है भाई, जैसे मैंने बताया ना पिछला उदाहरण ही कि लोगों का आय ज्यादा है लेकिन क्या है, कर से बचने के लिए क्या करेंगे, वो पांच लाख को क्या बताएंगे, केवल तीन लाख, तो वो क्या करेंगे, पचास हजार का देना था अब केवल देगा तीस हजार, तो उसने बीस हजार की चोरी की, इट मीन्स क्या उसने बचाया, मतलब उसने सरकार से छुपाया, तो यही क्या हुआ, कर अपवंचन, मतलब कर चोरी, क्योंकि उसने बीस हजार की क्या की, सरकार को नहीं दिया, तो यही क्या होता है, चोरी। और इस चोरी के धन को ही क्या कहते हैं हम, काला धन, ठीक है। छुपा कर रखे हुए इस आय को क्या, क्या कहते हैं, काला धन कहा जाता है। कई कारखानों के मालिक, अमीर जमींदार, व्यापारी जितना कमाते हैं उसे बहुत कम दिखाते हैं। जिन लोगों को एक निश्चित मासिक वेतन मिलता है उनकी आय की गणना आसानी से की जा सकती है ना, कि भाई पता है कि सरकार के अगर आके कोई शिक्षक है उसको प्रति माह बीस हजार रुपये मिल रहा है तो ये तो सरकार दे रही है, है ना। कोई कंपनी है वो अपने वे-, लोगों को आठ हजार प्रति देती है तो ये तो आय वालों को पता चल जाता है कि इनको तो हर महीने इतना मिल रहा है। लेकिन कोई व्यापारी है वो अगर लाखों का सामान बेच रहा है तो केवल बताएगा कि उसने अगर एक साल में एक करोड़ का सामान बेचा है, वो केवल बताएगा भाई मेरे का पचास लाख का धंधा हुआ है, मैं तो इतना ही किया हूँ, है ना।
कई कारखानों के मालिक बोलेंगे कि मेरे इस साल तो सिर्फ पचास लाख का धन मेरा सामान बना है, जिसमें से पच्चीस लाख का बिका, पच्चीस लाख का बिका ही नहीं है। तो वो क्या करते हैं, जानबूझकर झूठ बोलते हैं ताकि क्या है उनको कर कम देना पड़े, ठीक है। उनकी आय पर जहां से वेतन प्राप्त कर सकते हैं, ये तो ठीक है। इन लोगों की आय और भी अन्य स्रोत हो सकते हैं, चूंकि कृषि से अर्जित आय पर कर नहीं ले जाता, इनसे कई लोग दूसरे स्रोतों से प्राप्त आय को कृषि आय से अर्जित आय बता देते हैं और कर की चोरी कर लेते हैं। जैसे क्या होता है, कृषि से का आय होती है तो हमारे यहाँ भारत में कृषि पर कर नहीं लिया जाता, ठीक है, जो उद्योग धंधे या सेवा क्षेत्र में उन पर ही कर लिया जाता है, ठीक है। तो कई लोग क्या करते हैं, कुछ काम तो करते हैं लेकिन ये बता देते हैं कि भाई ये तो मैं तो कृषि से आया था, मैं तो किसानी हूँ, मैं किसान काम करता हूँ तो देता हूँ। जैसे घर से किराया दे देते हैं, है ना, अच्छी खासी उसमें इनकम हो रही, लेकिन क्या बताएंगे मेरा तो इनकम सिर्फ क्या है, कृषि आय से है, तो फिर इसके क्या उनको कर देने की जरूरत नहीं पड़ती। इसलिए क्या है, ये सब क्या है, कर चोरी करना है। आप अगर किसी चीज को छुपा रहे हो, झूठ बोल रहे हो, इट मीन्स क्या आप चोरी कर रहे हो। तो इसी वजह से क्या है, जो देश की आय है वो क्या होती है, कम होती है। जितनी देश को आय होनी चाहिए जिसे वो विकास कार्यों में लगा सके उतनी नहीं होती, जिससे क्या होता है हमारे यहाँ जो विकास कार्य है वो अभी भी क्या है पीछे हो जाते हैं, ठीक है। चलो हम अपने अपने नेक्स्ट टॉपिक पर आते हैं, कर व्यय और अंतर्राष्ट्रीय तुलना। मतलब क्या है, अगर दूसरे देशों को देखा जाए तो वहाँ के हर व्यक्ति क्या सब करता है कि कर देना अपनी जिम्मेदारी समझता है। तो क्या है, सरकार के पास अच्छे क्या है आय होती है, आय अच्छी होती है तो क्या है विकास कार्यों में लगाती है। लेकिन हमारे देश में क्या है, लोग बहुत ज़्यादा कर अपवंचन करते हैं, कर चोरी करते हैं, जिसकी वजह से क्या हो जाता है हमारे देश में विकास कार्यों में बाधा आती है। जैसे देखो, कर पर मिलने वाली छूट और कर चोरी के कारण भारत में कर संग्रहण अन्य देशों की तुलना में कम होता है। इसलिए भारत में कर संग्रहण के साथ साथ सरकार द्वारा किए जाने वाले खर्च भी कम होगी। जब आय कम होती है, जैसे हमारे यहाँ आय कम हुई तो हम खर्च कम करेंगे, सेम चीज सरकार के साथ होती है, उसके पास आय कम होगी तो क्या है सरकार भी कम खर्च करती है, ठीक है। भारत एक गरीब देश है जिसके कारण यहाँ के लोग कर देने की क्षमता नहीं रख सकते, लेकिन ये क्या है काफी हद तक झूठ भी है। क्यों? क्योंकि जैसे टाटा बिरला अंबानी जैसे लोग भी तो हमारे देश में है, बड़े बड़े किसान हैं जो कम से कम दस दस पंद्रह लाख लेते हैं, कमाते हैं, लेकिन उनमें कर नहीं लगता। लेकिन अगर कृषि क्षेत्र में भी हमें कर लागू होना करना चाहिए, क्यों? जो बड़े किसान हैं ताकि वो भी कर दे और उनकी भी कुछ आय का आय का आय क्या है हमारे देश के विकास में आ सके, ठीक है। कर संग्रहण का सीधा प्रभाव सरकार द्वारा किए जाने वाले खर्चों पर पड़ता है। जब कर का संग्रहण कम होगा तो क्या होगा, राजस्व में कमी होगी, इससे सरकार के पास खर्च करने के लिए धनराशि कम होगी, तो क्या होगा, वो जो मानव पूंजी पर होगा उस पर कम करेगा, ठीक है। मानव पूंजी पर होने वाले खर्च सार्वजनिक स्वास्थ्य, शिक्षा पर होने वाले खर्च शामिल होते हैं। मानव पूंजी पर कम खर्च होने से सीधा प्रभाव क्या पड़ेगा, मानव के विकास पर पड़ेगा। मतलब अगर हमारे पास विकास के लिए खर्च ही नहीं, पैसे ही नहीं होंगे, है ना, तो हम नई रेल लाइन कैसे बिठाएंगे, नए हाईवेज कैसे बनाएंगे, गाँव में सड़कें कैसे बनाएंगे, है ना, पानी की अच्छी व्यवस्था कैसे करेंगे, अच्छे स्कूल कैसे स्थापित करेंगे, ये सब के लिए क्या सरकार को पैसे चाहिए। तो लेकिन अगर हम जैसे लोग हैं, जिम्मेदार नागरिक हैं, वो पैसे कर का अपवंचन करेंगे, कर को बचाएंगे, सरकार को कम देंगे, तो क्या होगा, सरकार पैसे कहाँ से लाएगी। तो इसलिए क्या है, अन्य देशों की तुलना में भारत में कर अपवंचन की चीजें बहुत ज्यादा है, इसलिए क्या है, भारत क्या है आज भी क्या है विकास कार्यों में पीछे है, ठीक है।
तो बच्चों इतने जो क्वेश्चंस मैंने बताए, टॉपिक डील किए, इतने से ही आपके क्वेश्चंस आएंगे और इसी को अच्छे से आपको करना है, ठीक है। सिर्फ एक क्वेश्चन मैंने होमवर्क दिया जीएसटी, जीएसटी नहीं कर पाओगे तो बताना, फिर मैं अगले जब इस चैप्टर का वन मार्क्स से क्वेश्चन कराऊंगी तो मैं इसमें साथ साथ कराते जाऊंगी, ठीक है। लेकिन आपको एटलीस्ट कोशिश करनी है कि भैया हम इसको कर लें, ठीक है। तो बच्चों आप अभी कक्षा दसवीं में हो, अगर आपको कक्षा ग्यारहवीं में जाने के लिए किसी भी तरीके से हम हमारी हेल्प चाहिए कि कौन सा सब्जेक्ट लेना चाहिए, तो आप हमारे से काउंसलिंग के लिए जुड़ सकते हो, क्योंकि मैं करियर काउंसलर हूँ और बच्चों को ये भी बताती हूँ कि अगले आपके आने वाली लाइफ का करियर पाथ कैसा होना चाहिए, ठीक है। आपको क्या सोच समझ कर किस सब्जेक्ट पे जाना चाहिए और उसके आगे की क्या क्या चीज़ें आपको मिल सकती है, ठीक है, आपके क्या क्या अपॉर्चुनिटीज हो सकती है, ठीक है। तो आप इस दिए हुए नंबर पर कॉल करके हमसे जुड़ सकते हो, या अगर आप अभी दसवीं में हो, ग्यारहवीं की क्लासेस के लिए हमसे अभी से जुड़ना चाहते हो शुरुआती दौर से, तो क्या है, आप Abhipsa ऐप डाउनलोड करके यहाँ क्लासेस के लिए एनरोल कर सकते हो, ठीक है। अगर आप अभी जुड़ते हो क्लास ग्यारहवीं के लिए तो क्या है आपको फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट मिल रहा है, ठीक है। तो बच्चों आपको जो भी है अभी अपने पेपर पर अच्छे से फोकस करना है और आफ्टर पेपर अपने करियर के लिए अच्छे से फोकस होकर जुड़ जाना, ठीक है। कोई भी सब्जेक्ट ऐसा नहीं लेना है कि भैया चलो ले लेते हैं, मेरा दोस्त लेना है गणित, तो ऐसा नहीं लेना है, आपको प्रॉपर प्लानिंग के साथ क्या करना है अपने कोर्सेज को लेना है, ठीक है। तो किसी भी तरीके से डाउट है तो आप नीचे दिए हुए नंबर पर कॉल कर सकते हो, हमसे जुड़ सकते हो, या Abhipsa ऐप डाउनलोड करके भी क्या है आप बहुत सारी चीज़ें जानकारी ले सकते हो, ठीक है। तो बच्चों हम अपने चैप्टर में मिलते हैं, तब तक आप अपने मार्च विषय की तैयारी अच्छे से करते रहो और अपने एग्जाम के लिए बेस्ट ऑफ लक। तैयारी बहुत अच्छे से करो, लिखना की प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा करो, ठीक है। बेस्ट ऑफ लक मेरे बच्चों।